सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे आप सभी? एक बार फिर से स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो यहाँ पे बात करने वाले हैं उत्तराखंड में लेटेस्ट जो है वैकेंसी के बारे में। तो अगर आप चैनल पे अभी तक जो है अपने चैनल को न सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ आपको आपको मिल जाती है लेटेस्ट अपडेट सभी तरह की भर्ती को लेकर, चाहे वो संविदा वाली हो, परमानेंट वाली हो या जो है ओपनर वाली हो, ठीक है। तो यहाँ पे सभी तरह की भर्ती को लेकर यहाँ पे लेटेस्ट जो है अपडेट मिल जाती है। तो आज की जो भर्ती है उसके बारे में हम यहाँ पे देखेंगे। ये जो भर्ती निकली है उत्तराखंड में निकली है, सरकारी भर्ती ये निकली है स्वजल प्रोजेक्ट गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड में निकली है, ठीक। जो स्वजल प्रोजेक्ट है उत्तराखंड का, उसमें गवर्नमेंट ऑफ उत्तराखंड, उसमें ये भर्ती निकली है। तो डिटेल से इसका जो है एडवर्टाइजमेंट है उसको हम जान लेते हैं भाई कौन-कौन इसमें एलिजिबल है, अप्लाई कर सकता है। तो ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। जल जीवन मिशन के अंतर्गत राज्य जल एवं स्वच्छता मिशन कार्यालय में रिक्त पदों को भरे जाने के संबंध में, ठीक है। तो देखिए, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग उत्तराखंड शासन के अंतर्गत राज्य जल एवं स्वच्छता मिशन देहरादून के अधीन संचालित जल जीवन मिशन के अंतर्गत प्रतिनियुक्ति या संविदा, ठीक है। तो दोनों टाइप की यहाँ पे भर्ती है, प्रतिनियुक्ति के बेस पे भी है और संविदा के बेस पे भी है। के आधार पर परियोजना प्रबंधक, परियोजना प्रबंधक ये अलग-अलग जो है ब्रांच है, अलग-अलग जो है जो है डिपार्टमेंट के अंतर्गत यहाँ पे ये भर्ती निकली हुई है। 9 दिसंबर 2022 सायं 5 बजे तक यहाँ पे लास्ट डेट इन्होंने रखी गई है आवेदन करने की। सबसे पहले तो यहाँ पे देख लेते हैं परियोजना प्रबंधक अनुश्रवण की, ठीक है। तो परियोजना प्रबंधक अनुश्रवण यहाँ पे जो है इसके लिए एक पद यहाँ पे निकला है। पद का जो स्वरूप है, नियुक्ति का जो स्रोत है, वो प्रतिनियुक्ति या संविदा दोनों माध्यम से है, ठीक है। जिस भी माध्यम से कैंडिडेट यहाँ पे आते हैं, ठीक है। यानी प्रतिनियुक्ति के बेस पे अगर यहाँ पे कोई अप्लाई करते हैं तो वो ये यहाँ पे एलिजिबल है, और संविदा के बेस पे भी ये अगर कोई अप्लाई करते हैं तो वे भी यहाँ पे एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर वेतनमान की बात करें, सैलरी की बात कर लेते हैं, लेवल 11 का जो है यहाँ पे सैलरी रहेगा जो प्रतिनियुक्ति के बेस पे आएंगे, यानी कि 67,700 से लेकर two lakh eight thousand seven hundred जो सैलरी है ये रहेगी लेवल 11 की प्रतिनियुक्ति के बेस पे। और जो संविदा के बेस पे आएंगे उनको जो सैलरी मिलेगी 1,10,000 रुपये, ठीक है। एलिजिबिलिटी देख लेते हैं तो ऑन डिपुटेशन बेसिस, यानी कि प्रतिनियुक्ति के आधार पे क्या यहाँ पे मांगा गया है एलिजिबिलिटी। तो यहाँ पे देखिए एई होना चाहिए, असिस्टेंट इंजीनियर होना चाहिए विद थ्री ईयर एक्सपीरियंस और एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ऑफ उत्तराखंड पेयजल निगम या उत्तराखंड जल संस्थान या इरिगेशन डिपार्टमेंट और एनी डिपार्टमेंट अंडर जल शक्ति। तो ये आपके पास में होना चाहिए। असिस्टेंट इंजीनियर अगर है, तीन साल का एक्सपीरियंस उनके पास में है तो प्रतिनियुक्ति के आधार पर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं या एग्जीक्यूटिव इंजीनियर हैं। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे अगर कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे जो अप्लाई करेंगे उनके लिए क्या एलिजिबिलिटी है, उसमें बीटेक या बीई यहाँ पे मांगा गया है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या सिविल से, विद आठ साल का एक्सपीरियंस, पोस्ट क्वालिफिकेशंस जो है एट ईयर पोस्ट क्वालिफिकेशंस जो है professional qualifications experience in project monitoring of water supply project, यानी कि जो वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट है उसकी मॉनिटरिंग को लेकर उसमें आपका आठ साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और बीटेक या बीई आपके पास में इन ब्रांच से अगर आपने किया हुआ है तो आप एलिजिबल हैं। नेक्स्ट पद की बात कर लेते हैं परियोजना प्रबंधक वित्त का, फाइनेंस का, तो यहाँ पे भी एक पद है, स्वरूप नियुक्ति का सेम है, प्रतिनियुक्ति या संविदा के आधार पे, सैलरी भी सेम है यहाँ पे, ठीक है। संविदा के लिए एक लाख दस हज़ार है और प्रतिनियुक्ति या डिपुटेशन बेसिस पे लेवल इलेवन की सैलरी। तो यहाँ पे देखिए अगर आप जाते हैं, यहाँ पे इन्होंने कुछ अलग से डिपुटेशन पे लिखा नहीं है, तो यहाँ पे देखिए क्या मांगा हुआ है, एम कॉम और C A with ten year professional experience in state government या central government, externally aided project या गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में, ठीक है। दस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और एम कॉम या सी ए ये आपके पास में जो है क्वालिफिकेशंस होना चाहिए। इसके अलावा देखिए टैली नॉलेज होना चाहिए, एम एस ऑफिस का, इंटरनेट का इसेंशियली आपके पास में होना चाहिए, ठीक है। और जो इंग्लिश है आपकी वो रिटर्न और स्पोकन ये आपकी अच्छी होनी चाहिए, साथ में साथ इंग्लिश हिंदी लैंग्वेज में भी आपकी अच्छी जो है स्पोकन होनी चाहिए, यानी अच्छी पकड़ होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे नेक्स्ट पद की बात कर लेते हैं, सहायक अभियंता। इसके तीन पद हैं यहाँ पे, दो पद तो आपके सिविल वाले हैं और एक पद आपका मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल्स का है, ठीक है। तो ये संविदा के आधार पर है, इसमें डिपुटेशन बेसिस का नहीं है, ये पूरी पूरी तरह से कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे है, संविदा के आधार पे ये भर्ती है। यहाँ पे जो सैलरी है ये उपनल की निर्धारित दर है, जो सैलरी उपनल के अकॉर्डिंग, क्योंकि ये संविदा के आधार पे तो यहाँ पे उपनल के थ्रू मान के आप इसको चल सकते हैं, तो जो यहाँ पे पे स्केल होगा उपनल का वही यहाँ पे आपको मिलेगा। इसमें क्वालिफिकेशंस की बात कर लेते हैं तो बीटेक या BE in civil engineering with minimum तीन साल का एक्सपीरियंस वाटर सप्लाई सेक्टर्स में, ठीक है। और एज की बात करें तो यहाँ पे 40 साल से ज़्यादा एज यहाँ पे कैंडिडेट की नहीं होनी चाहिए। इसके बाद देख लेते हैं कनिष्ठ अभियंता के, इसके चार पद हैं, ये भी संविदा के आधार पे है, सेम यहाँ पे है, उपनल की निर्धारित दरें वेतन यहाँ पे रहेगा। डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग यहाँ पे मांगा गया और साथ में तीन साल का एक्सपीरियंस वाटर सप्लाई सेक्टर से। 40 साल जो है जो है मैक्सिमम एज यहाँ पे रखी गई है, ठीक है। नेक्स्ट पद बात कर लेते हैं, समन्वयक का है, ठीक है। तो समन्वयक का है I S A यहाँ पे समन्वयक यानी I S A समन्वयक, एक पद इसका है, संविदा के आधार पे है, यहाँ पे अस्सी हज़ार रुपये सैलरी है। पीजी डिग्री मांगा गया है सोशियोलॉजी से या फिर मास्टर ऑफ सोशल वर्क यानी एमएसडब्ल्यू और सोशल साइंस से, ठीक है। ये तो आपका है क्वालिफिकेशंस, पीजी डिग्री आपके पास में सोशियोलॉजी या सोशल साइंस या एमएसडब्ल्यू आपके आपने किया होगा और 10 साल का एक्सपीरियंस सोशल वर्क का यहाँ पे मांगा गया है। जब आपका पीजी कंप्लीट हुआ है उसके बाद 10 साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा गया है। Experience of at least two year working on central government या state government water supply project, external aided project, strong communications, interpersonal skills, knowledge of Hindi and English typing, MS Office and internet is essential, ठीक है। तो ये सारा डिटेल्स, ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन, ये एक्सपीरियंस यहाँ पे आपके पास में होना चाहिए। नेक्स्ट पद की बात कर लेते हैं, अधिप्राप्ति विशेषज्ञ, इसका एक पद है, संविदा के आधार पे अस्सी हज़ार रुपये सैलरी। यहाँ पे देखिए एमबीए विद आठ साल का एक्सपीरियंस, ठीक है, और work and consultancy service base on central या स्टेट जो है एक्सटर्नली, तो किसी प्रोजेक्ट में आपके पास में यहाँ पे भी एक्सपीरियंस मांगा गया है आठ साल का, जो स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट का, ठीक है। नेक्स्ट पद की बात कर लेते हैं, प्रोग्रामर या कार्यकारी एम आई एस, इसके दो पद है, संविदा के आधार पे है, साठ हज़ार रुपये सैलरी है। यहाँ पे एम सी ए या computer science with at least पाँच साल का जो है एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है, ठीक है। और knowledge and experience in monitoring and evaluating program including indicator development, study design and data analysis में, ठीक है। तो ये आपका है ये एजुकेशन क्वालिफिकेशंस। अब इसमें देखिए गाइज, ये इसका एड्रेस है, जल जीवन मिशन कार्यालय, राज्य जल एवं स्वच्छता mission, seventy five oblique thirty eight in the road near Noori Suri nursing home, Dalanwala, Dehradun, ठीक है। अब शैक्षिक योग्यता, इसमें जो आप आवेदन करेंगे तो यहाँ पे आवेदन जिस आप इन्वेलप को जिस लिफाफे पर आपको जिसके अंदर आप ये डॉक्यूमेंट्स भेजेंगे उसके बाहर से आपको आवेदित पद का नाम लिखना जरूरी है। जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन से रिलेटिव डॉक्यूमेंट्स है, वो सारे आपको यहाँ पे अटैच करने हैं, सेल्फ अटेस्टेड, ठीक है।
और ये आवेदन यहाँ पे इन्होंने दिया है, आवेदन आपको इसी में करना है, ठीक है। तो इसको आपको क्या करना है गाइज, इसको आप प्रिंट आउट निकाल देंगे इस पेज का, और ये इन्होंने आवेदन पत्र दिया है, इसको इसी में आपको इसको आवेदन करना है। इसी में आप जो है आवेदन जो आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं इसी से इसी फॉर्म को भर के और साथ में अपने जितने भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको अटैच करके ये जो है आपको 9 दिसंबर 2022 से पहले यानी सायं पाँच बजे तक, इतने बजे तक आपका जो है एप्लीकेशन ऑफिस में पहुंचना चाहिए। एड्रेस क्या है, किस एड्रेस पे भेजना है, तो ये एड्रेस है, इस एड्रेस पे आपको भेजना है, ठीक है।